माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से, बहुत ही ये क्रूशियल जो दिन है आपके, इसमें मैं दो दिन उपलब्ध नहीं रहा और थोड़ा सा गड़बड़ हो गया जो भी शेड्यूल था, लेकिन अभी फिर स्टार्ट होगा। एशिया महाद्वीप इस वीडियो में देखेंगे तेज़ी से। एशिया महाद्वीप में सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशंस हैं, ठीक है, और ये चूँकि अपना महाद्वीप है, हम लोगों का महाद्वीप है, तो इसके बारे में थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे। तो चलिए इस वीडियो में एशिया महाद्वीप देखेंगे और जल्दी जल्दी समाप्त करवाएंगे सभी महाद्वीपों को। दक्षिण अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप हम लोगों ने पहले ही देख, देख रखा है। तो आइए एशिया महाद्वीप देखते हैं। एशिया में महाद्वीप की बात करें तो सभी सातों महाद्वीपों में सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला महाद्वीप है। लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्रफल है पूरे विश्व में। जो स्थल खंड है, जो भूभाग है, उसका तीस प्रतिशत कवर करता है एशिया अकेले। सभ्यताओं का पालना कहते हैं एशिया को। क्यों? क्योंकि सिंधु घाटी की सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, इराक की मेसोपोटामिया सभ्यता जो कि दजला और फरात की नदियों पर के किनारों पर स्थित थी, जिसको सुमेरियन सभ्यता भी कहते हैं, ये सभी सभ्यताएं एशिया में ही जन्म ली और एशिया से ही पूरे विश्व में सभ्यताओं का ये क्रम बढ़ता रहा, विकास होता रहा। इसीलिए सभ्यताओं का पालना भी एशिया महाद्वीप को कहते हैं। विषुवत रेखा, कर्क रेखा और आर्कटिक वृत्त, ये तीन प्रमुख अक्षांश रेखाएं हैं जो एशिया महाद्वीप से होकर गुजरती हैं। एशिया महाद्वीप की सीमाओं की बात करें तो यूराल माउंटेन, यूराल पर्वत और यूराल पर्वत के नीचे कैस्पियन सागर, काकेसस पर्वत, ब्लैक सी और मेडिटेरियन सी, काला सागर और भूमध्य सागर। तो यूराल पर्वत के नीचे कैस्पियन सी, कैस्पियन सागर, काकेसस पर्वत, काला सागर और मेडिटेरियन सी, ये काल्पनिक रेखा है जो यूरोप को एशिया महाद्वीप से अलग करती है। यूरोप महाद्वीप और एशिया महाद्वीप दोनों ही एक ही भूभाग हैं, अलग-अलग नहीं हैं। इनको अलग करने के लिए काल्पनिक रेखा मान ली गई है यूराल पर्वत से होते हुए काकेसस पर्वत, कैस्पियन सी, फिर काला सागर, मेडिटेरियन सी। तो ये डिवाइड कर रहे हैं एशिया को यूरोप से, विभाजित कर रहे हैं। इसी तरह अफ्रीका और एशिया को डिवाइड करता है रेड सी, ये लाल सागर और स्वेज नहर। तो लाल सागर और स्वेज नहर अफ्रीका और एशिया के मध्य विभाजन रेखा बनाती है। इसी तरीके से इंडोनेशिया आप देख रहे हैं, इंडोनेशिया द्वीप है, इंडियन इंडोनेशिया द्वीप समूह, पूर्वी द्वीप समूह जिसको कहते हैं, ये तेरह हजार द्वीपों का एक समूह है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप नहीं है, ध्यान रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड द्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया का द्वीप समूह है और इंडोनेशिया का द्वीप समूह में ही ये न्यू गिनिया जो है, न्यू गिनिया आप देख रहे हैं, न्यू गिनिया का जो पूर्वी भाग है उसको पपुआ न्यू गिनी कहते हैं। ये न्यू गिनिया न्यू गिनी द्वीप में स्थित है, न्यू गिनिया न्यू गिनी द्वीप में पूर्व में स्थित है, सॉरी पश्चिम दिशा में स्थित है। तो इस तरह से समझ सकते हैं ये न्यू गिनी द्वीप है।
इसका जो पूर्वी भाग है ये पपुआ न्यूगिनी है, ये ओशिनिया महाद्वीप में आता है, जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप या ओशिनिया महाद्वीप है उसमें आता है। और जो इसका पश्चिमी हिस्सा है, जो न्यू गिनिया द्वीप है, ये इंडोनेशिया द्वीप समूह के अंतर्गत आता है, अर्थात ये एशिया का हिस्सा है। इस तरीके से पपुआ न्यू गिनी और न्यू गिनिया द्वीप का जो विभाजन रेखा है ये एशिया और ओशिनिया महाद्वीप का भी विभाजन रेखा है। अब हम इसी तरीके से उत्तरी अमेरिका महाद्वीप और एशिया महाद्वीप के मध्य विभाजन रेखा तैयार करती है बेरिंग जलसंधि। बेरिंग जलसंधि, बेरिंग जलसंधि जो कि रूस के पूर्वी भाग में कमचटका प्रायद्वीप है। कमचटका प्रायद्वीप के पास चुक्सी सागर और बेरिंग सी, बेरिंग सागर और चुक्सी सागर को जोड़ने वाली जो जलसंधि है बेरिंग जलसंधि, ये बेरिंग जलसंधि एशिया महाद्वीप और उत्तर अमेरिका महाद्वीप के स्थलखंडों को अलग करती है। अर्थात एशिया महाद्वीप और जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है उसकी विभाजन रेखा कौन तैयार करती है? बेरिंग जलसंधि। पांच ऐसे देश हैं जो यूरोप और एशिया दोनों विस्तारित हैं। कौन कौन से? रूस, कजाकिस्तान, जॉर्जिया, अजरबैजान और तुर्की। ये पांच ऐसे देश हैं जिनका विस्तार यूरोप में भी है, एशिया में भी है। यूराल पर्वत के सहारे रूस और कजाकिस्तान, काकेसस पर्वत के सहारे जॉर्जिया और अजरबैजान और तुर्की का कुछ कुछ भाग टू दो प्रतिशत लगभग यूरोप में है, अट्ठानवे प्रतिशत तुर्की एशिया में पड़ता है। तुर्की का जो इस्तांबुल वाला हिस्सा है, इस्तांबुल एशिया में भी है और यूरोप में भी पड़ता है। इस्तांबुल जो नगर है, प्रमुख नगर तुर्की का, वो यूरोप और एशिया दोनों में उस विस्तारित है वो नगर। पूछता भी है, ध्यान रखेगा। एशिया महाद्वीप में विश्व का सबसे बड़ा देश रसिया स्थित है। विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश चाइना भी एशिया महाद्वीप में ही स्थित है। विश्व की सबसे ऊंची पर्वतमाला हिमालयन या हिमालय पर्वतमाला, ये भी कहाँ स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है। हिमालय पे स्थित माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी भी एशिया महाद्वीप में ही स्थित है। तो ये सभी तिब्बत का पठार, तिब्बत प्लेटू, दुनिया का सबसे बड़ा पठार, लगभग दो लाख वर्ग किलोमीटर में फैला, ये भी एशिया महाद्वीप में स्थित है। तिब्बत के पठार के पास स्थित विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार, लगभग 4875 मीटर जिसकी ऊंचाई है, ये भी जिसको विश्व की छत भी कहा जाता है, ये भी एशिया महाद्वीप में ही स्थित है। विश्व की सर्वाधिक जनघनत्व वाला देश सिंगापुर भी एशिया महाद्वीप में ही स्थित है। एशिया महाद्वीप में कुल 10 स्थलरुद्ध देश हैं। कौन कौन से?
ध्यान दीजिएगा, सबसे बड़ा स्थलरुद्ध एशिया महाद्वीप का कजाकिस्तान है। दूसरे नंबर का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश, अर्थात स्थलरुद्ध देश कौन होते हैं? जिनकी कोई समुद्री सीमा नहीं होती, समुद्री तट नहीं होता जिनका। मंगोलिया ये दूसरे नंबर का स्थलबद्ध देश है। इसके अलावा जो स्थलबद्ध देश हैं, Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan, Afghanistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, sorry Azerbaijan नहीं है, अजरबैजान नहीं है, अजरबैजान नहीं, sorry, Turkmenistan, Uzbekistan, Afghanistan, Kazakhstan, Mongolia, ठीक है, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, नेपाल, भूटान और अंतिम देश जो है एकमात्र दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित देश लाओस। लाओस एकमात्र दक्षिण पूर्वी एशियाई में, एशिया क्षेत्र में स्थित देश है जो स्थलरुद्ध है। तो ये कुल दस देश हैं जो स्थलरुद्ध हैं एशिया में स्थित देश। दुनिया की सबसे गहरी झील बैकाल पर्वत के पास बैकाल झील, ये एशिया महाद्वीप में स्थित है, रूस में। विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर झील, ये भी, ये भी एशिया में स्थित है। कैस्पियन लेक भी एशिया में स्थित है। कैस्पियन सागर नाम जरूर है, लेकिन ये है एक लेक, ये चारों तरफ से भू अवस्थित है, ये किसी समुद्री या समुद्र से या सागर से नहीं जुड़ा हुआ है। तो सागर से जुड़ा हुआ होता तब ये सागर होता, या सम, किसी सी लेवल से जुड़ा होता, महासागर से जुड़ा होता, जैसे काला सागर जुड़ा हुआ है भूमध्य सागर से, तो वो सागर है, झील नहीं है। लेकिन कैस्पियन सागर ये कभी रहा होगा किसी समय, किसी समय ज़रूर सागर रहा होगा, लेकिन वर्तमान समय में जो इसकी पोजीशन है वो एक झील की है, न कि सागर की। एशिया महाद्वीप में तीन प्रमुख प्रायद्वीप स्थित हैं, बड़े बड़े प्रायद्वीप। एक अरब प्रायद्वीप है, अरब प्रायद्वीप जो विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। दूसरा ये दक्कन का प्रायद्वीप है, और तीसरा ये जो प्रायद्वीप आपको दिख रहा है इंडो चाइना का प्रायद्वीप इसको बोलते हैं। तो तीन प्रमुख प्रायद्वीप एशिया महाद्वीप में स्थित हैं। रसिया का जो एशियाई हिस्सा है, यूराल पर्वत के पूर्व में जो हिस्सा है, इसको साइबेरिया प्रदेश के रूप में जानते हैं, साइबेरिया क्षेत्र के रूप में जानते हैं। यहाँ पे तीन प्रमुख नदियाँ बहती हैं, तीन प्रमुख नदियाँ आपको दिख रही होंगी, ओब, येंसी और लीना। ध्यान रखिएगा, पश्चिम से पूर्व दिशा में जाते हुए ओब, येंसी और लीना, इन तीनों का प्रवाह क्षेत्र उत्तर दिशा में है और तीनों ही आर्कटिक महासागर में जाकर गिरती हैं। किसमें? आर्कटिक महासागर में गिरती हैं। इसके पूर्व में अर्थात you, Ural mountain के पश्चिम में वोल्गा नदी है। यूराल पर्वत के पश्चिम में वोल्गा नदी अर्थात यूरोप में वोल्गा नदी बहती है और ये कैस्पियन सागर में गिरती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, सॉरी, कल कैस्पियन सागर में गिरती है। ये उत्तरी सागर में या आर्कटिक ओशन में नहीं गिरती है।
ये बहुत पिन पॉइंट है, इस पर प्रश्न आ सकता है और कंफ्यूज हो जाएंगे। और एक प्रश्न और आ सकता है कि वोल्गा, ओब, येंसी और लीना, इनमें से कौन नदी यूरोप की नदी है? तो इसमें से मात्र वोल्गा नदी यूरोप की नदी है, बाकी तीनों ओब, येंसी, लीना एशियाई नदी है, मतलब साइबेरियाई क्षेत्र में बहते हैं और ये आर्कटिक ओशन में जाकर गिरती हैं। समझ आया? रूस की राजधानी मास्को है जो कि यूरोप में स्थित है, इसलिए रूस का अध्ययन हम यूरोप के मानचित्र के अध्ययन में करेंगे। चूँकि राजधानी मास्को में है इसलिए हम रूस का संपूर्ण अध्ययन वो यूरोप के ही मानचित्र पर करेंगे। एशिया महाद्वीप में हम मुख्यतः एशियाई देशों की चर्चा करेंगे। एशिया महाद्वीप के उत्तर में आर्कटिक महासागर, दक्षिण में हिंद महासागर और पूर्व दिशा में प्रशांत महासागर स्थित है। नदियों की बात हम कर रहे हैं तो तीन नदियां आपने महत्वपूर्ण देखी। एक और महत्वपूर्ण नदी है, उस नदी का नाम आमूर नदी है। आमूर नदी ये रूस और चीन के बॉर्डर का निर्माण करती है, तो रूस और चीन की सीमा पे बहती है। तो आमूर नदी चीन और रूस की सीमा पे बहती है और सी ऑफ ओखोस्टक, ओखोस्टक सागर में जाकर ये अपना जल गिराती है। ध्यान रहेगा, आमूर नदी चीन और रूस की सीमा पे बहते हुए उसका सीमा निर्धारण करते हुए सी ऑफ ओखोस्टक में जाकर गिर जाती है। इस तिब्बत के पठार से एशिया की बहुत ही महत्वपूर्ण नदियां निकलती हैं, जिनके बारे में आपको जानना बहुत आवश्यक है। देखिए, एक बात बताऊं कि जो एशिया का पूर्वी भाग है उसमें महत्वपूर्ण नदियां बहुत कम ही हैं, क्योंकि इस ये भाग सूखाग्रस्त है, बहुत ही मरुस्थलीय क्षेत्र है इधर, तो नदियां बहुत कम पाई जाती हैं। लेकिन हैं जो नदियां वो बहुत महत्वपूर्ण हैं, खासकर उनके किनारे बसे शहर, ठीक है, तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। लेकिन जो एशिया के पूर्वी हिस्से में जो नदियां हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, वहाँ से प्रश्न ज़्यादा आते हैं। और ये ऐसी नदियां हैं जो किसी न किसी देश की जीवन रेखाएं हैं, वहाँ की अर्थव्यवस्था उस नदी पर आधारित है। जैसे भारत में गंगा नदी है, ठीक है, बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी है, इसी तरह म्यांमार में आपकी इरावदी, इरा, इरावदी नदी है, दक्षिण पूर्वी एशिया में मेकांग डेटा डेल्टा क्षेत्र है। ये सभी बहुत महत्वपूर्ण हैं, जीवन रेखाएं हैं इन सभी देशों, जहाँ जहाँ जिन जिस जिस देश में ये बहती हैं। तो आइए इनका अध्ययन करते हैं। प्लेट ऑफ तिब्बत, तिब्बत के पठार से जो चीन में बहने वाली नदियां हैं वो प्रमुख नदियां दो हैं, येलो रिवर और यांगजी या यांगटिक्सिक्यांग रिवर। ये सिर्फ चीन में ही बहती हैं। तिब्बत के पठार से निकल करके येलो रिवर या हांगहो नदी जिसको कहते हैं, ये चीन के लोएस मैदान जिसका रंग मिट्टी का पीला होता है, मुलायम मिट्टी होती है, जिसके कारण कि इस हांगहो नदी का पानी पीले रंग का हो जाता है, जिसके कारण इसको येलो रिवर भी कहा जाता है। येलो रिवर पूर्वी चीन सागर में जिस स्थान पर अपना जल गिराती है, यहाँ का पानी भी चूँकि सागर है, सागर में जहाँ पर पीला जल गिर रहा है, पानी का रंग क्या हो जाएगा, जल का रंग भी पीला हो जाएगा। तो यहाँ पर बोहाई की खाड़ी, पोहाई की खाड़ी भी बोलते हैं, जहाँ पे हांगहो नदी का जल गिरता है, वहाँ के पास का सागर पीले रंग का हो जाता है, इसलिए इसको येलो सी भी या पीला सागर के रूप में भी जानते हैं। ये पूर्वी चीन सागर का ही एक भाग है, पूर्वी चीन सागर का ही हिस्सा है, जापान सागर के ठीक नीचे दक्षिण में पूर्वी चीन सागर है। पूर्वी चीन सागर में बोहाई की खाड़ी या पोहाई की खाड़ी या चिहली की भी खाड़ी इसको बोलते हैं। यहाँ पर हांगहो नदी अपना जल गिराती है। इस कारण से जो सागर है उसका रंग पीला पड़ जाता है, जिसके कारण इसको पीला सागर भी कहते हैं। पीला सागर काफ़ी विस्तृत हो जाता है। यांग टिक्सिक्यांग नदी ये भी तिब्बत के पठार से निकल करके चीन में बहती हुई, मंचूरियन प्लेन से बहती हुई, ये भी जाकर के पूर्वी चीन सागर में गिरती है, या येलो सागर जो पीला सागर है उसमें अपना जल गिराती है। ठीक है, इसके बाद जो महत्वपूर्ण नदी है तिब्बत के पठार से निकलने वाली है, वो है मेकांग नदी। मेकांग नदी सिर्फ चीन में नहीं बहती है, चीन से निकल करके ये दक्षिण पूर्वी एशिया के पांच प्रमुख देशों से होकर गुजरती है और पांचों प्रमुख देशों में ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है वहाँ की अर्थव्यवस्था में। ये पांच प्रमुख देश कौन से हैं? तो ये म्यांमार, ध्यान रखिएगा म्यांमार, थाईलैंड, एक सेकेंड, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम। इन पांच देशों में, चीन के अलावा इन पांच दक्षिण पूर्वी एशियाई के देशों में ये मेकांग नदी बहती है। इस नदी के आर्थिक महत्व के कारण इसको दक्षिण पूर्वी एशिया का डेन्यूब या दक्षिण पूर्व एशिया का गंगा भी कहा जाता है। पूछा जाएगा कि दक्षिण पूर्व एशिया का गंगा या दक्षिण पूर्व एशिया का डेन्यूब किसे कहा जाता है, तो मेकांग नदी को कहा जाता है। ठीक है, और मेकांग नदी इन सभी देशों से प्रवाहित होते हुए साउथ चाइना सी, दक्षिण चीन सागर में ये जाकर गिरती है। यहाँ पर डेल्टा बनाती है। इसका डेल्टा अभी प्रश्न भी आया था, आपको पता है कि कहाँ पर डेल्टा बनाती है, तो दक्षिणी ये वियतनाम में अपना डेल्टा बनाती है, दक्षिण चीन सागर में गिरने वाली नदी है। ओके, हालांकि इसके मुहाने को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये सिर्फ इसका मुहाना कंबोडिया, सॉरी वियतनाम को ही नहीं टच कर रहा है, बल्कि दक्षिणी कंबोडिया को भी हल्का सा टच कर रहा है। तो दक्षिणी कंबोडिया तक इसका मुहाना विस्तृत है। यही कारण है कि कुछ लोगों ने इस प्रश्न को चैलेंज किया है। एक और महत्वपूर्ण नदी है, यहाँ पर आपको स्पष्ट दिख रहा होगा, ये ज़्यादा स्पष्ट है मानचित्र, है ना, यहाँ पे स्पष्ट आप लोगों को दिख रहा होगा। तो एक और नदी तिब्बत के पठार से निकलती है जिसका नाम सालविन नदी है। सालविन नदी भी चीन से निकलती हुई सिर्फ म्यांमार में बहती है। ये चीन के बाद सिर्फ म्यांमार में आती है, सिर्फ म्यांमार में बहती है और म्यांमार से होती हुई सालविन नदी ये बंगाल की खाड़ी में एक और छोटी सी खाड़ी है जिसको मर्तबान की खाड़ी कहते हैं।
मर्तबान की खाड़ी, ध्यान रखिएगा, मर्तबान की खाड़ी में आकर गिरती है। मर्तबान की खाड़ी में एक और नदी गिरती है जो सिर्फ म्यांमार में ही बहने वाली नदी है और म्यांमार की जीवन रेखा भी कहते हैं इस नदी को। यह है इरावदी नदी। इरावदी नदी इन पांच नदियों में जिसका हमने अभी जिक्र किया, एकमात्र ऐसी नदी है जो तिब्बत के पठार से नहीं निकल रही है, बल्कि ये अराकान योमा के पहाड़ से निकल रही है। अराकान योमा जो पर्वत है, हिमालय का ही जो पूर्वी विस्तार है, वहाँ से निकल रही है। ठीक है, अराकान योमा जो कि म्यांमार और भारत की सीमा भी बनाता है, वो यहाँ से निकल रही है इरावदी नदी। और ये इरावदी नदी पूरी तरह से म्यांमार में बहते हुए बे ऑफ बंगाल में मर्तबान की खाड़ी में जहाँ सालवी नदी गिर रही है, वहाँ पे ये भी गिर रही है। तो ध्यान रखिएगा पांचों नदियों के बारे में। तिब्बत के पठार के पास ही मानसरोवर झील आप देख रहे हैं, ये राकस झील है, बहुत महत्वपूर्ण झीलें हैं नदियों के लिहाज से। मानसरोवर झील के पास कुछ ग्लेशियर हैं, महत्वपूर्ण ग्लेशियर हैं। इन्हीं ग्लेशियरों में एक महत्वपूर्ण ग्लेशियर है, इसका नाम सिंगी खम्बाम ग्लेशियर है। क्या नाम है? सिंगी खम्बाम ग्लेशियर। यहाँ से सिंधु नदी, जो कि बहुत महत्वपूर्ण नदी है, ऐतिहासिक नदी है, वो निकलती है। सिंधु नदी अब पहले कश्मीर से होकर बहती थी, अभी भारत का नया नक्शा है, आप देख सकते हैं। ये लेह जिला से होती हुई, लद्दाख से होती हुई, गिलगिट में एक महाखड्ड बनाते हुए पाकिस्तान में प्रवेश करती है। ठीक है, ध्यान रहेगा। तो लेह से होती हुई पाकिस्तान में, ये लद्दाख के लेह से होती हुई पाकिस्तान में प्रवेश करती है। उसके पहले गिलगिट नामक स्थान पे गार्ज का निर्माण करती है, महाखड्ड का निर्माण करती है। काबुल, खुर्रम, गोलम, गोमल, ये सभी सुलेमान श्रेणी जो कि पाकिस्तान में स्थित है, वहाँ से निकलने वाली नदियाँ हैं जो कि इसकी सहायक नदियाँ हैं, सिंधु की सहायक नदियाँ हैं। वहीं लद्दाख में कुछ नदियाँ इसकी सहायक नदियाँ के रूप में मिलती हैं, जैसे श्योक, गिलगिट, द्रास, नुब्रा, ये सभी लद्दाख में इससे मिलती हैं। सिंधु नदी की जो सबसे प्रमुख सहायक नदियां हैं उनको पंचनद के नाम से जाना जाता है, पंचनद के नाम से जाना जाता है, जिनके बारे में जानना बहुत आवश्यक है। और ये पंचनद जो हैं पाकिस्तान के मीथनकोट नामक स्थान पे, पाकिस्तान का मीथनकोट नामक स्थान है, पाकिस्तान का मीथनकोट नामक स्थान है जहाँ पर ये सिंधु नदी से आकर मिल जाती हैं। ये स्थान जो है जहाँ पर ये पंचनद, झेलम, रावी, चेनाब, रावी, सतलज, ठीक है, ये सभी आकर मिल रही हैं सिंधु नदी से। इस स्थान का नाम मिथनकोट है जो कि पाकिस्तान में है। तो पूछेगा कि कहाँ पर पंचनद का जल प्राप्त करती है सिंधु नदी, तो मिथनकोट में प्राप्त करती है, पाकिस्तान में है। और यहाँ से होते हुए कराची के पूर्व में, कराची जो शहर है पाकिस्तान का, उसके पूर्व में अरब सागर में सिंधु नदी अपना जल गिराती है। सिंधु नदी तंत्र की जो प्रमुख नदियां हैं उसमें जो सबसे उत्तरी नदी है झेलम नदी है।
झेलम नदी पीर पंजाल श्रेणी के गिरिपात से एक लेक है जिसको शेषनाग झील कहते हैं, ठीक है, या वेरीनाग झरना कहते हैं। यहाँ से अपना जल स्रोत प्राप्त करते हुए वूलर झील जो श्रीनगर में स्थित है उसमें मिलते हुए ये पाकिस्तान को निकल जाती है। और पाकिस्तान में झंग नामक स्थान में, ये झंग नामक स्थान है जहाँ पे चेनाब से मिल जाती है। तो चेनाब की मुख्यतः यह सहायक नदी है। बाद में ये अंततः ये सभी धाराएँ जाकर के कहाँ पर मैंने बताया, सिंधु में मिल जाती हैं। इस न, इस जगह का नाम याद रखिएगा, पूछ सकता है कभी भी, क्योंकि अभी तक पूछा नहीं है। तो नए प्रश्न में मीथनकोट नामक स्थान है पाकिस्तान में, जहाँ पे सिंधु को पंचनद का जल प्राप्त होता है। ओके, तो झेलम की बात हुई। फिर चेनाब नदी जो कि सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। चिनाब नदी बड़ा लाचा दर्रा जो हिमाचल प्रदेश का है वहाँ से निकलती है। ये सबसे बड़ी सहायक नदी है जम्मू कश्मीर, सॉरी सिंधु की। चंद्रा और भागा इसकी दो धाराएँ हैं जो हिमाचल प्रदेश के केलांग नामक स्थान पे मिलती हैं, जिसके बाद इसका नाम चेनाब या चंद्रभागा भी इसको कहते हैं, चेनाब हो जाता है। रावी और ब्यास का उद्गम स्थान रोह-, रोहतांग दर्रा ही है। रोहतांग दर्रे के पास से रावी नदी निकल करके पाकिस्तान में प्रवेश करती है, भारत में बहते हुए। सराय सिंधु नामक स्थान पे रावी सराय सिंधु नामक स्थान पे चेनाब में मिल जाती है, ध्यान रखिएगा। व्यास नदी ये पूरी तरह से भारत में ही बहती है। ब्यास ये व्यासकुंड से हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे के पास व्यासकुंड नामक स्थान से निकलती है और पंजाब के हरिके नामक स्थान पे सतलज नदी पे मिल जाती है। तो सतलज नदी पे यहाँ हरिके नामक स्थान पे, अमृतसर के दक्षिण में है ये हरिके नामक स्थान, यहाँ पे सतलज नदी में मिल जाती है। सतलज नदी ये मानसरोवर के पास जो राक्षस ताल झील है, राक्षस ताल जिसको कहते हैं, जिसका निर्माण ऐसी मान्यता है कि रावण ने किया था, यहाँ से निकल करके ये पूरी तरह से भारत को काटती हुई, मतलब भारत के पहले और भारत के बाद भी अगर कोई नदी है तो सतलज नदी है, पूरी तरह से भारत को विभाजित करती हुई निकलती है। ठीक है, तो भारत में ये सबसे पहले हिमाचल प्रदेश प्रवेश करेगी, हिमाचल प्रदेश के बाद पंजाब में प्रवेश करती है और पंजाब के बाद निकल जाती है सीधे ये पाकिस्तान को। ठीक है, याद रहेगा राक्षस ताल से कौन सी झील निकल, कौन सी नदी निकलती है, सतलज नदी, और भारत को क्रॉस करके ये पाकिस्तान में प्रवेश करती है। ठीक, और सिंधु से जाकर के कहाँ पर मिल जा रही है, सिंधु नदी से किस नामक स्थान पे? मिथनकोट नामक स्थान पे ये मिल जा रही सिंधु नदी से। मानसरोवर झील के पास ही चेमा युंगडुंग ग्लेशियर है। क्या नाम? चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। यहाँ से एक बहुत महत्वपूर्ण नदी ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है। मानसरोवर झील के पास चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से ब्रह्मपुत्र नदी, जिसको चीन में, जिसका महत्वपूर्ण हिस्सा, जो सबसे महत्वपूर्ण भाग है, चीन में स्थित है, ज़्यादातर ये इसका चीन में ही विस्तार है। तो ब्रह्मपुत्र नदी को चीन में यारलुंग सांगपो के नाम से जानते हैं। ये जो टैक्सियल मोड़ है भारत में, जिसको जहाँ पर नामचा बरवा की पहाड़ी है, यहाँ पे ब्रह्मपुत्र नदी यू टर्न लेती है और यू टर्न लेने के बाद ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। अरुणाचल प्रदेश और असम दो ऐसे राज्य हैं भारत के जहाँ पे ये बहती है। अरुणाचल प्रदेश में जब बहती है तो इसको दिहांग के नाम से जानते हैं, ब्रह्मपुत्र के नाम से नहीं जानते, दिहांग कहते हैं। अरुणाचल प्रदेश में ही दो प्रमुख नदियां, दिबांग और लोहित, ये इसकी सहायक नदियों के रूप में इससे मिलती हैं। इसके बाद असम में प्रवेश करने के पहले एक नदी द्वीप बनाती है ये, माजुली द्वीप जिसको बोलते हैं। माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप भी है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद असम में जब प्रवेश करती है तब इसको ब्रह्मपुत्र कहा जाता है। असम में इसका नाम ब्रह्मपुत्र नदी पड़ जाता है। असम में सुबनसिरी और मानस नदियां इससे मिलती हैं। ये प्रमुख सहायक नदियां हैं असम में जो ब्रह्मपुत्र से मिलती हैं, सुबनसिरी नदी और मानस नदी। प्रमुख शहर जो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित हैं भारत के, गुवाहाटी, तेजपुर, डिब्रूगढ़, ये सभी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे ही स्थित हैं। इसके अलावा इस नदियों, इस नदी की जो सहायक नदियां हैं, पगला दिया, धनसिरी, जिया भरेली, पुलीमाथी, धनश्री, ये सभी भी सहायक नदियां हैं ब्रह्मपुत्र की, छोटी-छोटी नदियां हैं। ब्रह्मपुत्र नदी असम के बाद जो है फिर बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है और बांग्लादेश में इसको ब्रह्मपुत्र न कह के जमुना के नाम से जानते हैं। यमुना नहीं, ध्यान रखिएगा, जमुना, जमुना के नाम से जानते हैं। अब जब ब्रह्मपुत्र नदी हम पढ़ रहे हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पढ़ना है, तो अब हमको पढ़ना होगा गंगा नदी के बारे में। तो गंगा नदी कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड में, ध्यान रखिएगा, गंगोत्री हिमनद है, उत्तराखंड में गंगोत्री नामक हिमनद है। वहां पे गोमुख नामक स्थान है। गोमुख नामक स्थान से गंगा नदी नहीं निकलती है, ध्यान रखिएगा, गंगा की ही धारा रहती है, उसको गंगा न करके भागीरथी नदी कहते हैं। भागीरथी नदी आगे बढ़ करके अलकनंदा, सॉरी, भागीरथी नदी देवप्रयाग में अलकनंदा नामक नदी से मिलती है। अलकनंदा, भागीरथी ये मिलकर के इनकी जो संयुक्त धारा है ये देवप्रयाग में मिलती है और यहाँ पर गंगा नाम से इनको जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, देवप्रयाग में अलकनंदा भागीरथी से मिलती है, जहां इनको गंगा के नाम से जाना जाता है। अलकनंदा नदी का जो स्रोत है वो बद्रीनाथ के पास सतोपंथ ग्लेशियर है।
तो भागीरथी नदी गोमुख से निकलती है गंगोत्री हिमनद से, अलकनंदा नदी बद्रीनाथ के सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। इन दोनों नदियों का संगम होता है देवप्रयाग में, जहां पे इन दोनों नदियों की धारा मिलकर के गंगा नदी कहलाती है। इतना याद रहेगा आपको। यहीं से उत्तराखंड से ही यमुनोत्री नामक हिमनद है, वहां से गंगा की सबसे बड़ी सबसे लंबी सहायक नदी यमुना नदी निकलती है, जो इलाहाबाद के प्रयाग में गंगा से किस तरफ से, दाहिनी तरफ से मिलती हैं, दाहिनी तरफ से मिलती हैं। ठीक है, गंगा इस तरफ प्रवाहित हो रही हैं तो आग, अगर आप अपना सिर इस तरफ करें तो आपको पता चल जाएगा दाहिनी तरफ से ये नदियाँ रहेंगी, बाईं तरफ से ये नदियाँ रहेंगी। तो याद भी रखने के लिए बहुत अच्छा है कि कौन-कौन सी नदियाँ दाहिनी तरफ से मिल रही हैं गंगा से, कौन-कौन सी नदियाँ बाईं तरफ से मिल रही हैं, अक्सर प्रश्न भी पूछा जाता है। तो यमुना जो है सबसे लंबी सहायक नदी है गंगा की, और ये इलाहाबाद के संगम में स्थित, अ, यहाँ गंगा से मिलती है, इसी कारण इसका नाम संगम रखा गया है। और ये बाईं तरफ से मिलती है। ठीक है, और कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री हिमनद से। कानपुर, बनारस, पटना, इलाहाबाद, हरिद्वार, ये सभी प्रमुख शहर हैं जो गंगा नदी के किनारे स्थित हैं। गंगा नदी, अब जब बात हो रही है थोड़ी सी तो भारत की ही बात कर लेंगे, आप लोगों को याद रहेगा। देखिए गंगा नदी की जो सहायक नदियां हैं, यमुना नदी तो चलिए दाहिनी तरफ, पहले बाईं तरफ की नदियों की बात कर लेंगे। ये रामगंगा नदी है जो गंगा से मिल रही है बाईं तरफ, फिर गोमती नदी, फिर घाघरा नदी, फिर गंडक नदी, फिर कोसी नदी, और अंत में सबसे लास्ट में सबसे पश्च, जब से पूर्व में कौन सी नदी, अ, मिलती है गंगा से, तो महानंदा, याद रखिएगा महानंदा। इसी क्रम में याद रखिएगा, ये सभी बाईं तरफ से मिलने वाली नदी हैं गंगा में। दाहिनी तरफ से कौन सी नदी मिलती है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे यमुना नदी की। यमुना नदी की भी सहायक नदियां हैं कुछ, चंबल, बेतवा, केन, ये सभी तीनों नदियां किसकी सहायक नदियां हैं? यमुना की सहायक नदियां हैं। ये गंगा में डायरेक्ट नहीं मिलती हैं, ध्यान रखिएगा। गंगा में डायरेक्ट मिलती है यमुना, सोन, यमुना, सोन और टोंस। इसके पहले टोंस, यमुना, टोंस और सोन नदियां, ये सभी गंगा की सहायक नदियां हैं जो दाहिनी दिशा से आकर के गंगा से मिलती हैं। बाकी इन नदियों, नदी तंत्र के बारे में जानकारी इस जब हम भारतीय महाद्वीप में पढ़ेंगे, भारत सॉरी भारत का नक्शा पढ़ेंगे, भारत का भूगोल पढ़ेंगे, उसका मानचित्र, तो उस वीडियो में विस्तृत अध्ययन करेंगे। फिलहाल हम जो बात बता रहे थे, गंगा नदी तंत्र की बात कर रहे थे। गंगा नदी जब पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तो दो भागों में बढ़ जाती है। गंगा नदी जब पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तो दो भागों में बढ़ बढ़ जाती है। एक भाग हुगली, हुबली कहलाता है। क्या कहलाता है? हुगली।
और दूसरा भाग ये बांग्लादेश में प्रवेश कर जाता है, जिसको बांग्लादेश में किसका साथ मिलता है? ब्रह्मपुत्र नदी या जमुना नदी का साथ मिलता है। और जमुना नदी के साथ मिलते ही गंगा को यहाँ पर गंगा के नाम से न जान करके पद्मा के नाम से जानते हैं। किस नाम से? पद्मा। तो गंगा और जमुना की संयुक्त धारा जो बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जो मिलती है बांग्लादेश में ब्रह्म जमुना से, उसको पद्मा के नाम से जाना जाता है। यही पद्मा बांग्लादेश के चांदपुर नामक स्थान पे मेघना नामक नदी की धारा से मिलती है और इसको मेघना के नाम से जानने लगते हैं और यही मेघना नदी जाकर के बंगाल की खाड़ी में गिरती है, जहाँ पे ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, जो कि संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है, उसका निर्माण होता है, जिसको सुंदरवन डेल्टा के नाम से भी जानते हैं। गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, इन पाँच भारतीय राज्यों से होकर गुजरती है। प्रश्न आया है, ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल। तो याद रहेगा, वेस्ट बंगाल में दो धाराएँ हो जाती हैं, एक हुगली, वही हुगली नदी जिसके किनारे कलकत्ता शहर स्थित है, पश्चिम बंगाल की राजधानी, और हुगली ये पश्चिम बंगाल में ही बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। लेकिन इसकी एक राशि बांग्लादेश में प्रवेश करती है, वहाँ पे जमुना से मिलती है, पद्मा कहलाती है। ये पद्मा मेघना से मिलती है, मेघना के नाम से ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इतनी बातें गंगा नदी तंत्र के बारे में। एशिया में पाँच, पाकिस्तान की बात करें दोस्तों, एक महत्वपूर्ण पड़ोसी है हमारा पाकिस्तान। पाकिस्तान को नहरों का देश कहते हैं, क्योंकि यहाँ बारिश वारिश नहीं होती, लेकिन सिंचाई की बहुत व्यवस्था की है इसने। सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु नदी और सिंधु नदी तंत्र की जो नदियाँ हैं, इनसे काट काट के इसने खूब नहरें बना दी हैं। तो नहरों का जाल पूरे देश में बिछा हुआ है, इसलिए बारिश न होने होते हुए भी ये देश में सिंचाई की कमी नहीं है, पानी की कमी नहीं होती है, इसलिए पाकिस्तान को नहरों का देश कहा जाता है। पाकिस्तान के पश्चिम में बलूचिस्तान का पठार है, नॉर्थ वेस्ट में सुलेमान और हिंदू कुश पर्वत श्रेणियाँ हैं। यहीं उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत में स्वात घाटी और वजीरिस्तान स्थित है, जैसे कि हमारे यहाँ कश्मीर है, उसी तरह स्वात घाटी और वजीरिस्तान का जो प्रदेश है वह पाकिस्तान का स्वर्ग कहा जाता है। लेकिन तालिबान नामक आतंकवादी संगठन की मौजूदगी के कारण ये अशांत क्षेत्र है बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान का। काहुटा एक परमाणु शक्ति केंद्र है पाकिस्तान का। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे चगाई पहाड़ी स्थित है, जहाँ पे परमाणु परीक्षण स्थल है पाकिस्तान का। पाकिस्तान में चीन ने चश्मा दो, चश्मा तीन नामक परमाणु ऊर्जा संयंत्र शुरू किए हैं। चश्मा दो, चश्मा तीन, चीन की सहायता स्थापित परमाणु ऊर्जा संयंत्र हैं पाकिस्तान में। पाकिस्तानी, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है, उत्तर में स्थित है। इसका सबसे महत्वपूर्ण शहर कराची है, जो कि एक बंदरगाह भी है। ठीक है।
एक अन्य महत्वपूर्ण हमारा पड़ोसी है श्रीलंका। श्रीलंका की राजधानी जयवर्धनेपुर है, जयवर्धनेपुर कोट्टे ये उसकी राजधानी है, प्रशासनिक राजधानी। कोलंबो इसकी आर्थिक राजधानी है। जिस तरह हमारा मुंबई जो आर्थिक राजधानी है भारत का, इसी तरह श्रीलंका की महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण शहर कोलंबो है और ये आर्थिक राजधानी भी श्रीलंका का माना जाता है। श्रीलंका भारतीय भूभाग से पाक की जलसंधि के द्वारा अलग होता है। श्रीलंका में एक महत्वपूर्ण नदी बहती है महावेली गंगा, जो श्रीलंका की सबसे बड़ी नदी है। इसकी दो सहायक नदियां हैं, यान नदी और अरूबी नदी। अरूबी नदी याद रखिएगा, अरूबी नदी और यान नदी, ये श्रीलंका में महावेली गंगा जो नदी है उसकी सहायक नदियां हैं। मन्नार की खाड़ी में काफ़ी मोती प्राप्त किया जाता है, जिसके कारण श्रीलंका को पूर्व का मोती भी कहा जाता है। मन्नार की खाड़ी से मोती निकाला जाता है, जिसके कारण पूर्व का मोती भी कहा जाता है श्रीलंका को। श्रीलंका में नदियों की पूछा जाता है कि नदियों की कहाँ पर अपवाह की अरी प्रणाली पाई जाती है, तो श्रीलंका में जो नदियाँ बहती हैं अपवाह की अरी प्रणाली पाई जाती है। ठीक है, कोलंबो जो है सबसे बड़ा बंदरगाह है, जैसा मैंने कहा आर्थिक नगरी है। ये कोलंबो केलानी नदी के तट पर स्थित है, केलानी नदी के तट पर स्थित है। श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी है पिथुरा लागला, पिथुरा लागला ये सबसे ऊंची चोटी है श्रीलंका की। श्रीलंका में आदम का शिखर स्थित है, आदम शिखर स्थित है, जो काफ़ी पवित्र माना जाता है श्रीलंका में, इसकी पूजा पाठ होती है। लोग काफ़ी धार्मिक रूप से जुड़े हुए हैं इस शिखर से, आदम शिखर से। अभी हाल ही में एग्ज़ाम में आपके सकोत्रा द्वीप के बारे में पूछा गया था, सकोत्रा द्वीप के बारे में पूछा था, सॉरी अभी मैं दूसरा प्रश्न बोल रहा था। वो सकोत्रा द्वीप के बारे में पूछा था, ये यमन के एरिया में आता है, अदन की खाड़ी में स्थित है सकोत्रा द्वीप, और ये यमन के अधिकार क्षेत्र में आता है। सकोत्रा द्वीप किसका द्वीप है? यमन का है। ठीक है, ऐसा लगता है काफ़ी लोगों ने ओमान लगा दिया था, लेकिन ये यमन का है, साफ-साफ लिखा भी हुआ है, देख लीजिए। अब हम बात करेंगे एशिया के बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र के बारे में, मध्य एशिया के बारे में। मध्य एशिया जो है ये काफ़ी दुर्गम क्षेत्र है, ये बहुत ही दुर्गम क्षेत्र है। मध्य एशिया की जो परिभाषा दी जाती है उसमें केवल पांच ही देश हैं जो सब तरह की परिभाषा में खरे उतरते हैं। ये पांच देश आपको सामने दिख रहे हैं, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान और किर्गिस्तान। ये पांच देश हर तरह की परिभाषा में ये आते हैं मध्य एशिया के। हालांकि चीन का कुछ भाग, अफगानिस्तान का कुछ भाग और मंगोलिया का भी कुछ भाग इसके अंतर्गत माना जाता है, लेकिन ये पांच देश पक्के हैं कि पांच देश इसमें आते हैं। कजाकिस्तान की राजधानी, इनकी राजधानी बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। पहले अस्ताना थी लेकिन अभी नूर सुल्तान हो गई है। ठीक है, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अशगाबात है।
तजाकिस्तान की राजधानी दुशंबे है, किर्गिस्तान की बिश्केक है, उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है। इनका क्रम याद रखिएगा, इनका क्षेत्र भी याद रखिएगा, अक्सर आता है, ठीक है। तो ये प्रमुख नदियां हैं। लेक बलखास यहाँ स्थित है, आपको पता है, कजाकिस्तान में पूरी तरह से स्थित है। अरल सागर कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान, सॉरी कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान दोनों में स्थित है। अरल सागर कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान दोनों में स्थित है। अरल सी इसका नाम, दरअसल ये एक छोटी सी झील है। अब एक समय ये कैस्पियन सागर के जैसी बड़ी झील हुआ करती थी। इसमें दो प्रमुख नदियाँ जो इस क्षेत्र में बहने वाली हैं, सीर दरिया और अमू दरिया। इनका पानी, इनका जल इसमें आता था, लेकिन बाद में इनके जल को नियंत्रित कर दिया गया, जिसके कारण झील का आकार लगातार छोटा होता गया और अभी भी लगातार छोटा होता जा रहा है। इस मध्य एशियाई क्षेत्र में स्टेपी नामक घास का मुलायम मैदान पाया जाता है, बड़े-बड़े मैदान पाए जाते हैं स्टेपी नामक। हालांकि यहाँ मरुस्थलीय क्षेत्र भी काफ़ी हैं। सबसे महत्वपूर्ण मरुस्थलीय क्षेत्र जो हैं काराकुम, कजिलकुम और तकलामाकन मरुस्थल हैं। काराकुम मरुस्थल ये तुर्कमेनिस्तान में स्थित है, तुर्कमेनिस्तान में फैला हुआ है। मैक्सिमम इसका पार्ट तुर्कमेनिस्तान में आता है, ठीक है। इसके पूर्व में तुर्कमेनिस्तान के पश्चिम में कैस्पियन सी स्थित है। कैस्पियन सागर आपको मैंने बताया था कि तारीख से याद रखिएगा, कैस्पियन सागर के जो किनारे स्थित देश हैं, टी से तुर्कमेनिस्तान, ए से अजरबैजान, ठीक है, अजरबैजान, आर से रसिया, आई से ईरान और के से कजाकिस्तान। ये देश कहाँ स्थित हैं? कैस्पियन सागर के तट पे स्थित देश हैं। इनका नाम आप याद रखिएगा। अजरबैजान में स्थित बाकू जो शहर है ये तेल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, बाकू, ठीक है। तो तेल संसाधनों के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है बाकू नामक क्षेत्र, नाम याद रखिएगा। और बाकू अजरबैजान की राजधानी भी है, याद रखिएगा। अरल सी जैसा कि मैंने बताया अक्सर पूछता है, कज उस से याद रखिएगा या के यू से याद रखिएगा, कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान में स्थित है। लेक बलखास ये भी एक झील है महत्वपूर्ण, कजाकिस्तान में पूरी तरीके से स्थित है। यहाँ महत्वपूर्ण मरुस्थल हैं, जैसा कि मैंने बताया तुर्कमेनिस्तान में मुख्यतः फैला हुआ काराकुम मरुस्थल। इसी तरह कजिलकुम मरुस्थल काराकुम के उत्तर पूर्व में कजिलकुम मरुस्थल है, जो कि उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान में मुख्यतः फैला हुआ है। कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान में भी है, लेकिन मुख्यतः इसका जो भाग है कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान में ही है। क्या नाम है? कजिलकुम मरुस्थल। कजिलकुम मरुस्थल ये अमू दरिया और सीर दरिया दोनों नदियों के मध्य में स्थित है, इनके बेसिन के मध्य में स्थित है कजिलकुम मरुस्थल। इसके अलावा तीसरा जो प्रमुख मरुस्थल है तकला माकन मरुस्थल।
तकला माकन मरुस्थल ये मुख्यतः चाइना में स्थित है। चीन के उत्तर में तकला माकन मरुस्थल, झिंजियांग प्रांत है चीन का, वहाँ पर स्थित है। लगभग सत्तर प्रतिशत एरिया तकला माकन मरुस्थल का चीन में पड़ता है। बाकी कुछ एरिया इसका कजाकिस्तान में, तजाकिस्तान में, किर्गिस्तान में और तजाकिस्तान में भी पड़ता है। इन देशों में भी कुछ एरिया इनका पड़ता है। मंगोलिया का आपको पता है कि गोबी मरुस्थल यहाँ पर स्थित है, बड़ा मरुस्थल है, ठीक है। अल्टाई माउंटेन यहाँ पर स्थित है और अल्टाई माउंटेन के दक्षिण में एक महत्वपूर्ण पर्वतमाला तियान शान, तियान शान पर्वतमाला स्थित है। ये तियान शान जो पर्वतमाला है, यहाँ से एक झील निकलती है इसके पास से, इसिक झील, इसिक कुल झील या इसिक झील महत्वपूर्ण झील है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा सिर दरिया, इली और तारीम नामक नदियां भी तियान शान पर्वतमाला से निकलती हैं। तियान शान पर्वतमाला कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और चीन में ये पर्वतमाला विकसित है। गोबी मरुस्थल का जो विस्तार क्षेत्र है वो चीन और मंगोलिया दोनों में है। याद रखिएगा, गोबी मरुस्थल चीन तक फैला हुआ है, गोबी का पठार। दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण है। दक्षिण पूर्वी एशिया देश में म्यांमार एक महत्वपूर्ण देश है। म्यांमार दोस्तों, इसको स्वर्ण पैगोडा का देश कहा जाता है। न्यापीटाओ इसकी राजधानी है। मांडले शहर इरावदी नदी पे स्थित है। मांडले शहर पूछता है किस नदी पर स्थित है? इरावदी नदी पे। इरावदी नदी को इसकी जीवन रेखा कहा जाता है क्योंकि इसकी अर्थव्यवस्था इरावदी नदी के सहारे स्थित है। चावल की खेती यहाँ पर काफ़ी होती है। सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा इसीलिए म्यांमार को कहा जाता है। अराकान योमा जो हिमालय पर्वत का विस्तार है, पूर्वी विस्तार है, वो यहीं पर स्थित है। म्यांमार और भारत की सीमा बनाता है। यहीं पर खाराबो राजी, खाराबो राजी नामक सर्वोच्च चोटी स्थित है। अराकान योमा पर्वत श्रेणी का ही भाग है खाराबो राजी। ये सर्वोच्च चोटी है म्यांमार में स्थित। दोस्तों, दक्षिण पूर्वी एशियाई जो देश हैं ये प्रजाति रूप से चीन के काफ़ी नज़दीक हैं। ये प्रजाति रूप से तो चीन के काफ़ी नज़दीक हैं, लेकिन सांस्कृतिक रूप से अगर देखें तो भारत से काफ़ी मेल खाते हैं। मेकांग नदी दक्षिण पूर्वी एशिया का डेन्यूब या दक्षिण पूर्वी एशिया का गंगा कहा जाता है मेकांग नदी को, जिसके बारे में मैंने शुरुआत में चर्चा की। मेकांग नदी की जो सहायक नदियां हैं, रेड नदी, इरावदी नदी, सालविन नदी और मीनाम नदी।
मीनाम नदी के साथ ही मिलकर के मेकांग बहुत बड़ा डेल्टा बनाती है। कहाँ पर बनाती है? वियतनाम के दक्षिण या कंबोडिया के दक्षिण में, दक्षिणी कंबोडिया, दक्षिणी वियतनाम के पास दक्षिण चीन सागर में मीनाम और मेकांग डेल्टा बनता है। ये मीनाम नदी मेकांग की सहायक नदी है, इसलिए इसको कभी-कभी मेकांग डेल्टा की अकेले रूप में, जैसा कि एग्जाम में पूछा गया था, मेकांग डेल्टा के रूप में भी जाना जाता है। इनकी राजधानियों को आप जरूर याद रखिएगा। म्यांमार की राजधानी न्यापीटाओ, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक, वियतनाम की राजधानी हनोई, लाओस की राजधानी वियंतियान, कंबोडिया की राजधानी नॉम पेन, वियतनाम की राजधानी तो आपने, आपने देखा ही हनोई। तो इन सभी राजधानियों को याद रखना है। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है। मलेशिया दो भागों में विभाजित है, दो क्षेत्र हैं इसके मलेशिया के, एक मलाया प्रायद्वीप है और दूसरा ये उत्तरी भाग जो बोर्नियो द्वीप का उत्तरी भाग है, ये मलेशिया के अंतर्गत आता है। उत्तर पूर्वी भाग ब्रुनेई के क्षेत्र में आता है और दक्षिणी जो बड़ा भाग है वो इंडोनेशिया के क्षेत्र में आता है। किस द्वीप का? बोर्नियो द्वीप का। साउथ चाइना सी में दो प्रमुख आइसलैंड स्थित हैं, पार्सल आइसलैंड और स्प्राटली आइसलैंड, जिसको लेकर अक्सर यहाँ के जो किनारे स्थित देश हैं और चाइना में विवाद होता रहता है। इंडोनेशिया के आसपास के जो द्वीप समूह हैं, इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, फिलीपींस हो गया, जापान हो गया, ठीक है, कोरियाई द्वीप हो गया, इन सबको पूर्वी द्वीप समूह कहते हैं। इसका आकार धनुषाकार है, धनुष के आकार में ये विस्तृत है। इसमें अंडमान निकोबार भी आता है, इंडोनेशिया आता है, इंडोनेशिया के द्वीप आते हैं, फिलीपींस के द्वीप आते हैं, जापान के द्वीप आते हैं। तो ये कहाँ पूर्वी द्वीप समूह के रूप में इनको जाना जाता है। इसमें मलेशिया जो आप देख रहे हैं, मलेशिया सॉरी फिलीपींस, फिलीपींस द्वीप समूह, इसमें बहुत सारे द्वीप हैं, लेकिन जो तीन महत्वपूर्ण द्वीप हैं उनका नाम आपको याद रखना है। जो तीन प्रमुख द्वीप आपको याद रखने हैं, लुजोन जो सबसे बड़ा द्वीप है, फिर मनीला और मिंडनाओ, ठीक है, ये प्रमुख द्वीप हैं। सबसे बड़ा जो इसमें द्वीप है वो लुजोन द्वीप है, ठीक है। फिलीपींस के सुदूर पूर्व में मार्शल आइलैंड काफ़ी आप चर्चा में रहता हुआ मार्शल आइलैंड स्थित है। फिलीपींस के पूर्वी तट या फिलीपींस सी में पास में ही मेरियाना गर्त स्थित है, दुनिया का सबसे निचला स्थान मेरियाना गर्त, सबसे गहरा गर्त, ये प्रशांत महासागर में गर्त स्थित है। ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर लगभग इसकी गहराई है।
एक महत्वपूर्ण बात मैं बताना जो भूल गया आपको, मलेशिया जैसा कि मैंने बताया, ये दो प्रमुख क्षेत्र मलेशिया में आते हैं, एक मलय प्रायद्वीप और दूसरा जो बोर्नियो का उत्तरी क्षेत्र है, ये मलेशिया में आते हैं। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर ये मलया प्रायद्वीप में स्थित है। मलया प्रायद्वीप और इंडोनेशिया जो द्वीप समूह है उसके बीच में मलक्का जलडमरू मध्य स्थित है। ये बहुत ही सामरिक महत्व का जलडमरू मध्य है। वर्तमान में भारत के लिए इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ गया है। कारण है कि ये प्रशांत महासागर और हिंद महासागर को जोड़ने वाला जलसंधि है। तो ये जलसंधि, मलक्का जलसंधि किसको जोड़ती है? प्रशांत महासागर और हिंद महासागर को। इसलिए इसका आर्थिक और सामरिक महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। भविष्य में मलक्का जो जलसंधि है वो वैश्विक रणनीति और विदेश नीति में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली है। वर्तमान में भी निभा रही है, लेकिन आने वाले समय में इसका महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि हिंद महासागर और प्रशांत महासागर को ये जल संधि जोड़ती है। तो किसके किसके बीच है पूछ सकता है, तो सुमात्रा जो द्वीप है इंडोनेशिया का और मलाया प्रायद्वीप के बीच में स्थित है। ये जलडमरूमध्य इन दोनों को, भूभागों को अलग करता है। किसको जोड़ता है? हिंद महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ता है। अभी हाल ही में परीक्षा में पूछा गया था कि कौन-कौन से द्वीप किस क्रम में है, क्रम में लगाने को आया था इंडोनेशिया के जो द्वीप थे, तो प्रमुख है सबसे उत्तर में सुमात्रा द्वीप है, उत्तरी सुमात्रा दक्षिणी सुमात्रा में विभाजित विभाजित है ये। इसके बाद आपका जावा द्वीप आता है, ठीक है, इसके दक्षिण में जावा द्वीप है। जावा द्वीप के दक्षिण में ये बहुत छोटा सा द्वीप आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये बाली द्वीप है। ये कौन सा द्वीप है? बाली द्वीप। तो सुमात्रा, जावा, उसके बाद बाली द्वीप। बाली द्वीप के ठीक दक्षिण में और अधिक दक्षिण में जाएंगे तो लोबोक द्वीप आता है। कौन सा? लोबोक द्वीप। ये लोबोक द्वीप है। इसी क्रम में पूछा गया था, तो याद रखें। हालांकि द्वीप तो तेरह हजार हैं लगभग, तो इतना ज़्यादा नहीं पूछेगा, जो मेन मेन है तो सुमात्रा याद रखिएगा, सुमात्रा के दक्षिण में जावा आएगा, जावा के दक्षिण में बाली द्वीप आएगा, महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। उसके बाद लोबोक द्वीप आएगा, लोबोक द्वीप के बाद सुम्बावा द्वीप, कोमोडो द्वीप, फ्लोर्स द्वीप, ये सभी दक्षिण में आप चलते चले जाएंगे। और उसके बाद तिमोर लेस्टे आता है, जिसकी राजधानी दिल्ली है। दिल्ली वो नहीं, नई दिल्ली वाली, तिमोर लेस्टे एक देश है जिसकी राजधानी दिल्ली है। इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये अगर पूछ लेगा, ये तिमोर लेस्टे जो कंट्री है देख रहे हैं, इसकी राजधानी दिल्ली है। तो कभी कोई पूछ लेगा दिल्ली को मिलान करने के लिए आएगा तिमोर लेस्ते की राजधानी दिल्ली, तो आप लोग याद रखिएगा कि तिमोर लेस्ते की राजधानी दिल्ली नहीं दिल्ली है। ओके, इसके अलावा बोर्नियो जो ये द्वीप है, इसमें तीन देशों का हमने बताया अधिकार है। एक तो मलेशिया का, दूसरा ब्रुनेई का, तीसरा इंडोनेशिया का। इंडोनेशिया का मैक्सिमम जो क्षेत्र है इसका इंडोनेशिया के अंतर्गत ही आता है। बोर्नियो द्वीप में ही नई राजधानी जो इंडोनेशिया की है कालीमंतान, इसी में स्थित है। पुरानी राजधानी जो जकार्ता थी वो जावा द्वीप पे स्थित थी, ठीक है, उत्तर में, उत्तरी जावा में स्थित थी। अभी जो नई राजधानी है कालीमंतन इंडोनेशिया में, ये बोर्नियो द्वीप में स्थित है। ओके, ये इरियन जाया, अब हमने आपको बताया कि जो पपुआ न्यूगिनी द्वीप है, न्यूगिनी द्वीप है, दो भागों में विभाजित है। जो पूर्व, जो पूर्वी भाग है वो पपुआ न्यूगिनी कंट्री है, जो कि आश, ओशिनिया महाद्वीप में स्थित है। ये जो पूर्वी भाग है, सॉरी, ये जो पश्चिमी भाग है, पश्चिमी भाग इंडोनेशिया के अधिकार क्षेत्र में आता है। इसी को यहाँ पे क्या लिखा है, इरियन जाया, इरियन जाया, इसको इरियन जाया के रूप में भी जानते हैं। तो कभी आपसे न्यूगिनी द्वीप न देकर, न्यूगिनिया द्वीप न देकर इरियन जाया दे दे तो ध्यान रखिएगा ये इंडोनेशिया के अधिकार में जो न्यूगिनी द्वीप का भाग आता है इरियन जाया के नाम से जाना जाता है। एक और प्रमुख जलसंधि है सुंडा जलसंधि, याद रखिएगा सुंडा जलसंधि। ये सुमात्रा और जावा द्वीपों को विभाजित करती है। सुमात्रा और जावा द्वीपों को कौन सी जलसंधि विभाजित कर रही है? सुंडा जलसंधि सुमात्रा और जावा द्वीपों को विभाजित कर रही है। इसके अलावा ये सुंडा जो जलसंधि है, जावा सागर आप देख रहे हैं, जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ती है, जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ती है, प्रमुख जलसंधि है। मकासार जलसंधि आपको दिख रही होगी बोर्नियो के दक्षिण पश्चिम में, मकासार जलसंधि दक्षिण पूर्व में। ये मकासार जलसंधि किसको अलग कर रही है? बोर्नियो द्वीप को और सुलावेसी द्वीप। सुलावेसी द्वीप बोर्नियो द्वीप का जो इंडोनेशियाई क्षेत्र है और सुलावेसी द्वीप ये तो इंडोनेशिया का ही द्वीप है, इन दोनों को अलग करने वाली जलसंधि कौन है? मकासार जलसंधि है। एक बात ध्यान दीजिएगा, बाली द्वीप और लोम्बोक द्वीप, इसके बीच से होती हुई एक काल्पनिक रेखा खींची गई है। एक ब्रिटिश अधिकारी प्रकृतिवादी था उसके द्वारा, ठीक है। ये रेखा सुलावेसी द्वीप और बोर्नियो द्वीप के बीच से गुजरती हुई फिलीपींस के मिंडनाओ तक चली जाती है, ठीक। इसको वालेस लाइन कहते हैं, ध्यान ध्यान रखिएगा, इसको क्या कहते हैं? वालेस लाइन कहते हैं। तो वालेस लाइन क्या करती है? ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण पूर्वी एशियाई जीवों को चित्रित करती है। जो जीव जंतु हैं यहाँ पे और जो वनस्पति है उनको विभाजित करने वाली रेखा, इसको क्या कहते हैं? वालेस लाइन कहते हैं। कहाँ से गुजरती है पूछ सकता है कभी मान लीजिए एग्जाम में, तो आपके लिए नई जानकारी होगी है। अल्फ्रेड रसेल वालेस नाम था जिन्होंने ये काल्पनिक रेखा खींची थी, इसलिए उनका नाम इस, इस रेखा का नाम वालेस लाइन के रूप, उनके नाम पे वालेस लाइन पड़ गया, ठीक है।
उदाहरण स्वरूप जो वेलेस रेखा है, इसके पूर्व की तरफ कंगारू पाए जाते हैं और पश्चिम की तरफ दुग्धधारी पशु, जो दुग्ध देने वाले, दूध देने वाले पशु हैं, वो पाए जाते हैं। तो इस तरह से पशु पक्षियों और वनस्पतियों का विभाजन इस रेखा के माध्यम से किया गया है वैलेस के द्वारा। इसका नाम वैलेस लाइन या वालेस लाइन है। अब जापान के पास का सागर जापान है। ये जापान के द्वीप हैं। जापान में लगभग चार हज़ार के आसपास द्वीप हैं, लेकिन चार बड़े द्वीप हैं। इनका क्रम पूछ लेता है, सबसे उत्तर में होकैडो है, फिर होन्शु है, फिर शिकोकू है और फिर क्यूशु है। ठीक है, होकैडो, फिर होन्शु, फिर शिकोकू और लास्ट में क्यूशु द्वीप। इन चारों में जो सबसे बड़ा द्वीप है दूसरे नंबर का होन्शु द्वीप है। ये इन चारों द्वीपों में सबसे बड़ा द्वीप है। इसी द्वीप पे जापान का, जो जापान की राजधानी है टोक्यो स्थित है। जापान का सबसे बड़ा ज्वालामुखी फ्यूजियामा, वो भी इसी द्वीप पे स्थित है। जापान का सबसे बड़ा मैदान क्वांटो, वो भी इसी द्वीप पर स्थित है, होन्शु द्वीप पर ही स्थित है। बाकी के जो द्वीप हैं नीचे वाले, अर्थात शिकोकू और क्यूशु, इसमें दो प्रमुख शहर स्थित हैं। वही प्रमुख शहर जहां पे परमाणु हमला किया था अमेरिका ने। तो शिकोकू द्वीप पे हिरोशिमा और क्यूशु द्वीप पे नागासाकी शहर स्थित हैं। जापान को दोस्तों पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन, निप्पन, सूर्योदय का देश, फूलों का देश या सुकुमार देश के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, जापान का सबसे बड़ा मैदान मैंने बताया क्वांटो है, जो कि होन्शु द्वीप पे स्थित है। टोक्यो योकोहामा ये विश्व का सबसे बड़ा नगरीय समुदाय है, टोक्यो योकोहामा। यहाँ पे कार और ट्रक का वृहत मात्रा में निर्माण होता है। जापान का ओसाका शहर पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है, पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है। जापान के अन्य प्रमुख औद्योगिक शहर यवाटा, नागोया, कोबे, ये सभी अन्य प्रमुख औद्योगिक शहर जापान में जो स्थित हैं, जो परीक्षा में आपके जरूरी हैं जानने। मालदीव द्वीपीय देश ये भी है, राजधानी माले है। लक्षद्वीप के मिनिकाय नामक जो द्वीप है, लक्षद्वीप का मिनिकाय द्वीप है, मिनिकाय द्वीप से आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री चैनल इसको अलग करती है। मिनिकाय द्वीप से लक्षद्वीप का जो मिनिकाय द्वीप है वो मालदीव को आठ डिग्री चैनल अलग करती है। ठीक है, आठ डिग्री चैनल किसको किसको अलग कर रही है? माले, अ, मालदीव को और मिनिकाय द्वीप को, या फिर लक्षद्वीप भी आएगा तो वो भी सही है, क्योंकि मिनिकाय द्वीप लक्षद्वीप का ही एक द्वीप है। अब अरब प्रायद्वीप के देशों को देखते हैं, जो सबसे महत्वपूर्ण और यही छूटा हुआ हिस्सा है आपका। सऊदी अरब, अरब प्रायद्वीप का आप देखेंगे सबसे बड़ा विश्व का प्रायद्वीप है अरब प्रायद्वीप। इसका 80% हिस्से पे सऊदी अरब अकेले ये देश फैला हुआ है। तो सबसे बड़ा इस प्रायद्वीप का देश कौन है? सऊदी अरब है। सऊदी अरब की राजधानी रियाद है। क्या है? रियाद है। सऊदी अरब के दक्षिण में दोस्तों रब अल खाली मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा रेतीला मरुस्थल है। सऊदी अरब के दक्षिणी भाग में स्थित रब अल खाली मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा रेतीला मरुस्थल है। ध्यान रखिएगा, रेतीला मरुस्थल है, विश्व का सबसे बड़ा रेतीला मरुस्थल है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, ये कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। वो एशिया महाद्वीप में नहीं आता है, लेकिन विश्व का वो सबसे बड़ा मरुस्थल है। वो कहाँ पर है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे, किस महाद्वीप में है। अन्य प्रमुख मरुस्थल जो स्थित हैं सऊदी अरब में, अल नफद मरुस्थल सऊदी अरब के उत्तर में स्थित है, अल नफद मरुस्थल। ठीक है, ये मक्का जो पवित्र शहर है, मक्का जाने के लिए जद्दा में हवाई अड्डा और बंदरगाह दोनों स्थित हैं। तो जद्दा को मक्का का द्वार कहा जाता है, जद्दा को मक्का का द्वार कहा जाता है। यहाँ पे बंदरगाह और हवाई अड्डा स्थित हैं, ध्यान रखिएगा। जद्दा में बंदरगाह भी है, हवाई अड्डा भी है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण देश है संयुक्त सऊदी अरब के अलावा संयुक्त अरब अमीरात। ये सात प्रमुख अमीरातों से मिलकर बना हुआ है। संयुक्त अरब अमीरात ये सात अमीरातों से मिलकर बना हुआ है। इसकी राजधानी अबू धाबी है। ये सात जो अमीरात हैं, अबू धाबी, दुबई, बाराज हो, शाराज हो, अल आइन, रास अल खवामिक, आजमान और हुजीरा, जिनमें अक्सर आप नाम सुनते होंगे तीन का, अबू धाबी, दुबई और शारजहां का। ये तीन नाम आपको अक्सर इसलिए सुनाई पड़ते होंगे क्योंकि यहाँ पर क्रिकेट अक्सर आपको देखने को मिलता है, ठीक है, इसलिए चर्चा में रहते हैं। बाकी अल आइन, रास अल खामिक, आजमान, हुजीराह, इनके नाम आपको कम सुनने को मिलते होंगे। ये सात अमीरातों का देश है संयुक्त अरब अमीरात, जिसकी राजधानी अबू धाबी है। लाल सागर एशिया को अफ्रीका से अलग कर रहा है। ये सऊदी अरब के किस तरफ स्थित है? पश्चिम में स्थित है।
सऊदी अरब के दक्षिण में यमन नामक देश स्थित है। यमन की राजधानी है सना। यमन की राजधानी क्या है? सना या साना। ये एक पर्वतीय देश है, पर्वतों से ढका हुआ देश है। अदन नामक एक बंदरगाह यहाँ पर बहुत प्रसिद्ध है बंदरगाह। ये अदन बंदरगाह इसी के नाम से, इसके दक्षिण में जो खाड़ी है, समुद्री खाड़ी, इसको अदन की खाड़ी के नाम से जाना जाता है। इसको अदन की खाड़ी के नाम से जाना जाता है। यमन में ही वादी ए दहर, वादी ए दहर, वादी ए दहर नामक एक बहुत ही भयंकर ज्वालामुखी स्थित है। बहुत ही भयंकर ज्वालामुखी डॉट कहते हैं उसको, ज्वालामुखी डॉट। कहाँ स्थित है? वादी ए दहर, तो यमन में ही स्थित है। यमन जो है जिबूती से, जिबूती आप देख रहे हैं अफ्रीका का जिबूती, जिबूती से बाब अल मंडेब, नाम याद रखिएगा, बाब अल मंडेब जल संधि से अलग होता है। तो यमन अफ्रीकी देश जिबूती से बाब अल मंडेब नामक जल संधि से अलग होता है। ठीक है। अदन बंदरगाह जिसको पोर्ट ऑफ कॉल कहते हैं, आपने देख लिया, दक्षिण में स्थित है। चूंकि यमन पर्वतीय देश है, समुद्र के किनारे पर स्थित है, इसलिए अरब देशों में सर्वाधिक अगर वर्षा किसी देश में होती है तो यमन में होती है। ये स्टेटमेंट याद रखिएगा। पीसीएस में शायद यहीं से प्रश्न भी आया था। ये लाल सागर है, बाब अल मंडेब यहाँ पर है, अदन की खाड़ी को लाल सागर से ये जोड़ता है और किसको अलग करता है? जिबूती को यमन से अलग करता है। ठीक है। यमन के पूर्व में ओमान नामक देश स्थित है। ओमान की राजधानी मस्कट है। ओमान में एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है अकाबा बंदरगाह। क्या? अकाबा बंदरगाह। ओमान के पास ओमान की खाड़ी स्थित है। ओमान के आप उत्तर पूर्व में देखें, ओमान की खाड़ी स्थित है। ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी, यहाँ फारस की खाड़ी है, के बीच एक जल संधि है। इसको हारमुज जलडमरू मध्य या जल संधि कहते हैं। तो हारमुज जल संधि क्या करती है, किसको जोड़ती है? ओमान की खाड़ी को और फारस की खाड़ी को जोड़ती है। हारमुज जल संधि किसे जोड़ती है? हारमुज जल संधि फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है। फारस के खाड़ी के तट पर जो देश स्थित हैं उसका हमने आपको बताया था, क्यू बोक्स से याद रखिएगा, क्यूबोक्स आई आई, क्यूबोक्सी। क्यू से कतर, यू से यूएई, बी से बहरीन, ओ से ओमान, के से कतर, के से कुवैत, ए से सऊदी अरब, आई से इराक, आई से ईरान। क्यूबोक्सी से याद रखिएगा, फारस खाड़ी इर्द गिर्द Iraq, Iran, Bahrain, Qatar, Kuwait, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान और सऊदी अरब, ये देश स्थित हैं। तो क्यूबोक्सी से हमेशा याद रहेगा आपको। कतर, कतर की राजधानी दोहा है, कतर की राजधानी दोहा है। कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी है, कुवैत सिटी कुवैत की राजधानी है, ठीक है। ये फारस की खाड़ी के उत्तर में स्थित है। यहीं पर कुवैत में ही बुरधान पहाड़ी या बरघान पहाड़ी स्थित है, जो कि अगर अकेले किसी भंडार क्षेत्र को देखा जाए तो विश्व का सबसे बड़ा तेल भंडार वाला क्षेत्र बरधान पहाड़ी या बरघान पहाड़ी क्षेत्र है, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, ये एक ऐसा क्षेत्र है, अकेला क्षेत्र जहां पर सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम का भंडार पाया जाता है, बरघान पहाड़ी कुवैत में स्थित है। बहरीन की राजधानी मनामा है, बहरीन की राजधानी मनामा है। ईरान की बात करें, महत्वपूर्ण देश है, ईरान की राजधानी है तेहरान। ईरान का अर्थ होता है आर्यों का देश। यहाँ पर दो प्रमुख मरुस्थल स्थित हैं, दस्ते लुट और दस्ते कबीर। याद रखिएगा, दस्त ए कबीर और दस्त ए लुट, यहाँ पे दो प्रमुख मरुस्थल स्थित हैं। यहाँ पे एल्बुर्ज पर्वत पर सर्वोच्च चोटी स्थित है देमाबंद, याद रखिएगा देमाबंद स्थित है, जो कि एल्बुर्ज पर्वत की सर्वोच्च चोटी है ईरान में। अबादान नामक स्थान को, ईरान के अबादान, अबादान नामक स्थान को तेल राजधानी के रूप में जाना जाता है, तेल राजधानी के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पे तेल के काफ़ी भंडारण क्षेत्र हैं, अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है, उनके नाम याद रखिएगा। लाली, करमशाह, नफ्त साफिद, हफ्त केल, गच्छ सारन, ये सभी तेल उत्पादन या तेल भंडारण क्षेत्र हैं जो कि ईरान में पाए जाते हैं। ईरान में अधिकतर जनसंख्या वाले जो क्षेत्र हैं, दजला फरात जो नदियां हैं उनके डेल्टा में, दजला फरात वही नदियां हैं, टिग्रिस और यूफ्रेटस के नाम से भी इनको जानते हैं। वर्तमान में टिग्रिस नदी और यूफ्रेटस नदी के नाम पे दजला फरात नदियों को जाना जाता है। तो चाहे दजला फरात आए या टिग्रिस यूफ्रेटस आए, दोनों एक ही हैं। वही दजला फरात नदियां जिसके किनारे इराक की मेसोपोटामिया या सुरेमियन, सुमेरियन सभ्यता विकसित हुई थी। तो इसके डेल्टा में ही अधिकतर जनसंख्या निवास करती है। इराक की राजधानी बगदाद है। इराक की राजधानी बगदाद है। बगदाद एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक और पवित्र स्थल है।
बगदाद जो है टिग्रिस नदी या दजला नदी के किनारे ही स्थित है, ये टिग्रिस नदी के किनारे स्थित है। सीरिया की राजधानी दमिश्क है, अक्सर ये अशांत क्षेत्र रहता है सीरिया वाला, दमिश्क इसकी राजधानी है। तुर्की, जैसा कि मैंने कहा, यूरोप और एशिया दोनों में है इसका विस्तार, लेकिन एशिया में लगभग 90% तुर्की का क्षेत्र अवस्थित है। इस्तांबुल ये जो देश है, सॉरी इस्तांबुल जो शहर है तुर्की का, ये यूरोप और एशिया दोनों में फैला हुआ है। काफ़ी बड़ा शहर है, सबसे बड़ा शहर है तुर्की का। तुर्की की राजधानी अंकारा है, दिख रहा है साफ साफ, ठीक है। काला सागर के तट पर स्थित देशों में से एक तुर्की भी है। हालांकि काला सागर के बारे में बेहद चर्चा हम यूरोप महाद्वीप में करेंगे, कौन-कौन से देश अवस्थित हैं, ठीक है। तो तुर्की को एशिया का प्रवेश द्वार भी, द्वार भी कहते हैं। तुर्की सबसे पूर्वी देश अगर कोई है एशिया का तो तुर्की है। सबसे पश्चिमी देश है तुर्की, एशिया का प्रवेश द्वार भी कहते हैं। अट्ठानवे प्रतिशत एशिया में स्थित है, दो प्रतिशत यूरोप में स्थित है। तो यूरोप पे जो आता है तुर्की के रास्ते आना उसके लिए सरल होता है, इसलिए एशिया का प्रवेश द्वार इसको कहते हैं। अगर यूरोप से एशिया में आना हो तो तुर्की में आ गए मतलब एशिया में आ गए, तो एशिया का प्रवेश द्वार इसको कहते हैं। राजधानी अंकारा है। महत्वपूर्ण पठार है अनातोलिया का पठार, जो कि पॉन्टिक और टारस पर्वत श्रेणी के मध्य स्थित है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पर्वत है, क्या नाम, पठार है अनातोलिया का पठार, जो कि पॉन्टिक पर्वत और टारस पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है। इसकी सर्वोच्च चोटी है माउंट अरारात। यहाँ पर अंगोरा नामक बकरियां मिलती हैं, जिनके ऊन को अंगोरा, जिनसे, जिनके ऊन से अंगोरा नामक उत्पाद प्राप्त किया जाता है, अंगोरा ऊन प्राप्त किया जाता है, जो कि काफ़ी गर्म रखता है, काफ़ी प्रसिद्ध है। अंगूरा ऊन किससे निकाला जाता है? अंगूरा बकरियों, बकरियों से। और ये कहाँ पाए जाते हैं? तुर्की में पाए जाते हैं, माउंट अरारात के आसपास, अनातोलिया के पठार के क्षेत्र के आसपास। तुर्की में इजामिर की घाटी है, जो कि इसका प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र है। यहाँ अफीम का काफ़ी उत्पादन होता है। टर्की में स्थित वान झील दुनिया की सबसे अधिक खारी झील है, लवणी झील है। सबसे अधिक लवणता वाली झील वान झील कहाँ पर स्थित है? तुर्की में। इस प्रायद्वीप पे एक अन्य देश स्थित है जॉर्डन। जॉर्डन की राजधानी अम्मान। जॉर्डन नब्बे प्रतिशत मरुस्थलीय देश है, नब्बे प्रतिशत मरुस्थलीय देश में। यहाँ पे मृत सागर स्थित है, जो समुद्र तल से लगभग 440 मीटर नीचे है। दुनिया का सबसे निचला बिंदु कहा जाने वाला ये सागर है और खारे पानी की सबसे निचली झील भी इसको कहा जाता है। क्या नाम है? मृत सागर, जॉर्डन का मृत सागर।
अकाबा बंदरगाह ये जॉर्डन का सर्वप्रमुख बंदरगाह है, अकाबा बंदरगाह, नाम याद रखिएगा। लेबनान की बात करें, लेबनान में एक महत्वपूर्ण देश है। लेबनान को पूर्व का स्विट्जरलैंड भी कहते हैं, भूमध्य सागरीय जलवायु वाला देश है, इसलिए घूमने वूमने के लिए काफ़ी लोग यहाँ पर जाते हैं। लेबनान की राजधानी बेरूत है। त्रिपोली और सिडोन इसके दो प्रमुख तेल शोधन केंद्र हैं। एक और प्रमुख देश है साइप्रस, एशियाई देश है, लेकिन यह भूमध्य सागर में स्थित द्वीप है, तो यहाँ की जलवायु भी भूमध्य सागरीय है। इसकी राजधानी निकोसिया है। इजराइल की बात करें, अक्सर चर्चा में रहने वाला विवादित देश, तो जॉर्डन, सीरिया, लेबनान और मिस्र, देख रहे हैं ना, जॉर्डन, सीरिया, लेबनान और अफ्रीका का एक देश मिस्र, इससे चारों तरफ से ये लगा हुआ है, घिरा हुआ है। इजराइल की राजधानी जो भारत द्वारा मान्यता प्राप्त है तेल अवीव है, लेकिन इजराइल यरूशलेम को अपनी राजधानी बताता है। उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में अरब जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने इजराइल के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया था, लेकिन इजराइल का इसमें इजराइल विजेता रहा, अरब देश जो है पराजित हो गए। तो इजराइल ने मिस्र से सिनाई प्रायद्वीप, सीरिया से गोलन जो पहाड़ियां हैं, गोलन हाइट्स है, और जॉर्डन से वेस्ट बैंक छीन लिया, उस पर कब्जा कर लिया इस युद्ध में। 1978 के आसपास मिस्र ने इजराइल को मान्यता प्रदान कर दी। तो ऐसा करने पर इजराइल खुश हो गया और उसने सिनाई जो प्रायद्वीप हासिल कर लिया था उसको मिस्र को वापस सौंप दिया, जो कि स्वेज नहर का ही एक भाग था। यरूशलेम जो कि मान्यता देता है इसको इजराइल अपनी राजधानी के रूप में, एक महत्वपूर्ण शहर है यरूशलेम। तीनों ही प्रमुख धर्मों इस्लाम, यहूदी और ईसाई धर्म, तीनों का पवित्र स्थल है। फिलिस्तीन के साथ इस जगहों को लेकर के विवाद रहता है। फिलिस्तीन इजराइल का ही एक स्वायत्तशासी प्रदेश है, लेकिन अपने आप को एक देश मानता है। भारत फिलिस्तीन और इजराइल से एक देश के रूप में ही संबंध स्थापित किए हुए है। ये भारत की विदेश नीति की सफलता है। मुख्यतः फिलिस्तीन के साथ और इजराइल का जो विवाद है वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी को लेकर है। फिलिस्तीन की राजधानी के रूप में रामल्ला को मान्यता प्राप्त हुई है। रामल्ला फिलिस्तीन को अगर जो भी देश एक देश के रूप में मान्यता देते हैं वो रामल्ला को इसकी राजधानी के रूप में पहचान देते हैं। फिलिस्तीन देश के रूप में, उसकी राजधानी के रूप में रामल्ला को।
I think कुछ छूटा नहीं होगा, जितनी चीज़ें हो सकती थी। हम्म, नेपाल भूटान तो चर्चा ही नहीं की है। नेपाल दोस्तों, नेपाल की राजधानी काठमांडू है। ये हिमालय से, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र है, हिमालय से घिरा हुआ अंतस्थ राज्य है, मतलब भारत और चीन के बीच स्थित राज्य है। ऐसे राज्यों को बफर स्टेट कहते हैं, बफर राज्य है। मध्य हिमालय जो है उसको यहाँ पर महाभारत श्रेणी के रूप में जाना जाता है। नेपाल में भारत के द्वारा विकसित, भारत की मदद से विकसित एक नगर है विराट नगर। इस विराट नगर एकमात्र औद्योगिक क्षेत्र के रूप में इसकी पहचान है नेपाल में। तो नेपाल का एकमात्र औद्योगिक शहर क्या नाम है? विराट नगर। भूटान की बात करें तो भूटान की राजधानी दोस्तों थिम्पू है, भारत का परम मित्र राज्य है। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट भी इसको कहते हैं। यहाँ की सबसे, यहाँ का जो सबसे ऊंचा शिखर है वो है कूला कांगड़ी। कूला कांगड़ी वज्रयान बौद्ध धर्म के मानने वाले यहाँ पर ज़्यादा रहते हैं। दो और महत्वपूर्ण देश रह गए हैं कोरिया प्रायद्वीप के, अर्थात उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया महत्वपूर्ण थे, अभी छूट जाता तो ये होता कि इसमें बताया नहीं था। तो उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया के मध्य सीमा जो विभाजित करती 38 डिग्री समानांतर रेखा, ये कोरियाई सैन्य विहीन क्षेत्र है। यहाँ पे दोनों देशों की सेनाएं सैन्य विहीन कहने को है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा सेनाएं यहीं पर मौजूद हैं पूरे विश्व में अगर देखा जाए, ठीक। तो ये एक प्रकार से शांत क्षेत्र घोषित हुआ दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के मध्य एक समझौते का एक बिंदु है। अड़तीसवीं समानांतर रेखा इसको जानते हैं। उत्तर कोरिया उत्तर में स्थित है, दक्षिण कोरिया दक्षिण में स्थित है, इसमें कोई शक नहीं है। उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंगयांग है, तानाशाही राजा है वहाँ का। अमनोक नदी चीन की और उत्तर कोरिया की सीमा बनाती है। कौन सी नदी? अमनोक नदी। वहीं रूस, उत्तर पूर्वी जो रूस का भाग है और नॉर्थ कोरिया के बीच एक नदी बहती है, तुमेन नदी। तुमेन नदी ये इन दोनों को अलग करती है, उत्तर कोरिया और रूस को अलग करती है, इन दोनों की सीमा बनाती है तुमेन नदी। अमनोक नदी चीन और नॉर्थ कोरिया की सीमा बनाती है, तुमेन नदी नॉर्थ कोरिया और रूस की सीमा बनाती है। ठीक है, दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है। दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है। सिविल सियोल एक विकसित देश है, विकसित राष्ट्र है। इसको शांत प्रातःकाल की भूमि भी कहा जाता है। जेजू सबसे बड़ा द्वीप है दक्षिण कोरिया का। क्या नाम है? जेजू। ये सबसे बड़ा द्वीप है। दक्षिण कोरिया के दक्षिण में कोरिया जल संधि और सुसीमा जल संधि हैं, जो जापान सागर को पूर्वी चीन सागर से जोड़ती हैं। जापान सागर को पूर्वी चीन सागर से जोड़ती हैं। बाकी सारी बातें हो ही गई हैं। सुनारू जल संधि, ये होन्शू और होकोडू, होकैडो जो द्वीप हैं जापान के, उनके मध्य स्थित है। इसके अलावा आमूर पर्वत, आमूर नदी, इसके बारे में तो बताया आपको। मंचूरिया का मैदान चीन में स्थित है, महत्वपूर्ण मैदान है वहाँ का। जापान के उत्तर में कुरिल द्वीप समूह स्थित है। कुरिल द्वीप समूह में जापान का अधिकार न होकर रूस का अधिकार है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, ठीक है। I think कुछ बचा नहीं है जो बताने लायक। हालांकि एशिया बहुत ही ज़्यादा विस्तृत है, इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है कि कुछ ना कुछ तो छूटा होगा, लेकिन एग्ज़ाम ओरिएंटेड सारी चीज़ें आपकी इसमें हमने कवर करा दी हैं। अभी हम यूरोप में आएंगे। ये बहुत बड़ा इंफॉर्मेशन का सेक्टर है और यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आते हैं एशिया महाद्वीप से, इसलिए इसमें थोड़ा सा समय लगाया मैंने। बाकी अन्य जो महाद्वीप हैं उसमें इतना समय नहीं लगने वाला, उसमें बहुत कम इन्फॉर्मेशंस हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट यूरोप महाद्वीप के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।